Hello everyone, welcome back to my channel Kriti fashion designer. तो फ्रेंड, आज के वीडियो में ब्लाउज का बैक नेक डिज़ाइन बनाना बताएँगे। साढ़े चौदह इंच लंबाई रखी है, सॉरी साढ़े पंद्रह इंच लंबाई रखी है और शोल्डर इसका पाँच साढ़े पाँच इंच से दो पॉइंट ज़्यादा लिया है। आर्म होल साढ़े छः इंच लिया है। थर्टी सिक्स साइज़ का ये ब्लाउज का बैक नेक डिज़ाइन है। दस इंच गले की लंबाई ली है और चौड़ाई इसकी ढाई इंच ही ली है। नीचे से चौड़ाई थोड़ा सा बढ़ाएँगे, नीचे तीन इंच कर लेंगे और राउंड गले का निशान इस तरह से कर देंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, इस तरह से हमें राउंड गले का निशान कर लेना है। उसके बाद गले को कट कर लेना है। अब हमें कपड़े पर रखते हुए इसे कट कर लेना है। तो इस तरह से कपड़े पर रख के कट कर लेंगे। पहले हम सिंपल राउंड गला तैयार करेंगे। सिंपल गला बनाने के बाद इस पर इस तरह से डिज़ाइंस बना सकते हैं। बहुत ही आसान और सुंदर सी डिज़ाइन जो कि हर कोई बना सकता है। तो इस तरह देखिए, अब हमें कपड़े और अस्तर लाइनिंग दोनों को रखते हुए इस तरह से सिलाई लगा लेना है। पहले दोनों पर सिलाई कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद गले को कंप्लीट करेंगे। तो ये सिलाई लगा लिया। अब जो कपड़ा ज़्यादा है उसे कट करके बराबर कर लिया है। अब हमें पाइपिंग बनाना है। ये पाइपिंग पट्टी ली है, इस तरह से इसको लगा दिया। अब पतली सी पाइपिंग बनाते हुए इस तरह सिलाई लगा लेंगे। सिलाई बिल्कुल पाइपिंग के नीचे से लगानी है। तो सिंपल गला आप तैयार कर सकते हैं, चाहे पाइपिंग वाला हो चाहे बुकरम लगाकर तैयार कर सकते हैं। उसके बाद इस पर डिजाइन्स है। तो इस तरह से अब गला अपने हिसाब से चौकोर गले पर भी इसे बना, सॉरी चौकोर चौकोर गले पर भी बना सकते हैं, राउंड गले और बी गले, चाहे गले का शेप अपने हिसाब से दे सकते हैं। और सिंपल तैयार करने के बाद ये डिज़ाइन है। तो देखिए हमने इस तरह सिंपल तैयार कर लिया। अब दोनों प्लेट्स इसका डाल लेंगे।
ब्लाउज की लंबाई ज़्यादा रखी है हमने। तो यहाँ पर देखिए पट्टी ज़्यादा आएगी। आप अपने हिसाब से लंबाई साइज़ के हिसाब से रख सकते हैं। तो ये देखिए दोनों प्लेट्स हमने डाल दिया। बराबर से फोल्ड करते हुए यहाँ पर ये सेंटर लाइनिंग का निशान कर लेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर दो प्लेटें इस तरह डालनी है, ज़्यादा बड़ी नहीं डालनी है। तो यहाँ पर सिलाई हमने रख ली। अब उसके बाद इस तरह से लेस ले सकते हैं या डोरी ले सकते हैं। गोल्डन ली है हमने, गोल्डन इस पर चलेगी। तो यहाँ पर इस तरह से इसको लगा लेंगे या तो कपड़े की बनाकर भी ले सकते हैं। दो लेनी है, दोनों को इस तरह फैलाते हुए बराबर से लगा लेना है। एक लाइन, एक प्लेट और डालेंगे, दो प्लेट की बनाएँगे या तो आप तीन प्लेट की भी बना सकते हैं। अब इस तरह से दूसरा प्लेट डालना है और उसके नीचे ये डोरी इस तरह से डबल डोरी लेते हुए रखते हुए इस तरह सिलाई लगानी है। बराबर से इसको भी फैला लेना है, जितना कि हमने ऊपर फैलाया है उतना ही इसे भी फैलाते हुए सिलाई डालना है। तो ये सिलाई देखिए इस तरह से डाल दी। अब यहाँ से धागे को कट कर देंगे। अब इस पर हमें मोतियाँ लगा लेनी है। तो ये देखिए इस तरह से दो तीन मोती इस पर लगाई और तीन मोती इस पर लगा देंगे। मोती लगाने के बाद देखिए इस तरह से ये आएगा। तो इस तरह आप सिंपल गले पर डिजाइन्स बना सकते हैं। बहुत ही आसान और सुंदर सी डिजाइन्स बनाकर इस तरह से तैयार कर सकते हैं। उसके बाद इस पर लटकन रखेंगे। ये लटकन के लिए हमने इस तरह से कपड़ा ले रखा है। ढाई इंच का चौकोर ले लेना है। एक तरफ से कपड़े को रोल करना है जैसा कि देख रहे हैं आप, और इस तरह से फिर बना लेना है डिजाइन्स और सिलाई लगा लेना है। अब ये पूरे लटकन पर इसी तरह से डिजाइनें लगाएंगे। कपड़े की लटकन ये लेंगे। थोड़ा सा गुलाई देते हुए हमने कट कर लिया है। लाइनिंग वाला अस्तर वाला कपड़ा लिया है और ये मेन वाला फैब्रिक बॉर्डर से लिया है। बॉर्डर वाले से कपड़ा निकाल कर लिया है और इस तरह से इसकी लटकन बनाएंगे और नीचे जो डिजाइनें बना रखी है इस पर इस तरह से लगाएंगे। तो इस तरह बना लेना है, फिर इस पर इस तरह डिजाइनें लगा लेना है। चार या पांच लगा सकते हैं, ज़्यादा बड़ी नहीं रखेंगे। चार डिजाइनें इस पर इस तरह लगाएंगे। इसी तरह और बना लेना है। तो एक डोरी पर डबल लगाएंगे और एक पर सिंगल लगाएंगे, चाहे तो दोनों पर दो दो करके लगा सकते हैं। तो इस तरह से डोरी पर इसे लगा लेना है। लटकन लगाने के बनाने के बाद डिजाइन हमारा बनके तैयार हुआ। डिजाइन अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को Subscribe नहीं किया है तो कर लीजिएगा, साथ में bell icon को भी दबा दीजिएगा ताकि जब भी नया वीडियो लेकर आए तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके।